ही घाइस वेलकम बैक नो आई चैनल कैसे हैं आप सब आई हो कि आप सब अच्छे होंगे और आज मैं आप सब के साथ बहुत ही जदा आसान और मज़े का आलू और मसूर दाल पुलाओ की रशेर बैण जा रही हूँ इसे मैंने बहुत ही असान तरीके से बनाए है और आप तीसी जटपट से बना सकते हैं बहुत ही कम टाइम में तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यहां पर यह दिके मैंने जो खड़ा मसूर होता है ना काला वाला मसूर भी इसे कहते हैं इसे मैंने भीगो कर रख दिया इसे भीगोए वे मुझे 40-45 मिनट हो गया है देख सकते हैं यह थोड़ा थोड़ा फूल भी गया है जब तक हम बाकी का प्रोसेस करेंगे ना 10-15 मि कि लिए 1-5 कप चावल ले लिया है और इसी कप से मैंने आधे कप लिया था दाल अधे कप दाल के लिए 1-5 कप चावल परफेक्ट है तीन दुना के अब इसे वाश करेंगे तीन-4 पानी से जब तक पानी क्लियर नहीं हो जाए इसके बाद रख देंगे भीगो कर आदे पर पतीरी में तेल डालेंगे मैंने रिफाइन ओल लिया है दो चमच में देसी घी अट कर दी हूं आप चाहे तो पूरा घी में ये पुलाव बना सकते हैं और इसके बाद इसमें डालेंगे सबसे पहले कुछ खड़े गरमसाले मैंने लिया है तेश पता चोटी इलाइची द तर जी ओने लाइची के जाएक गरमसाले खी गवील घीड़े गिया के जख़़ें प्यास काई देना मैंने जो जैसे हैं यहां पोरा गुलाब हिसे प्या जी हरें काँ घूलर दाएनगे जादान ही देना प्यास को हमें वरना जो पुलाओ है ना उसका भी जो कलर वो काफी डार्क हो जागई रिखिए यहां पर बस प्यास जो है ना वो प्राउन होना स्टार्टी हुए हैं अब हम इसमें अधरक और लेसन का पेस्ट करेंगे एक चमच इसे जादा पूनी डालना एक चमच अ अधरक लेसन को मैंने दो मिनट के लिए भूना विख सकते हैं प्यास का भी कलर थोड़ा सा पहले से डार्क हो गया है अच्छे से मिला लेंगे अब हमने जो दाल को भीगो कर रखा था यहां पर इसे एड़ कर देंगे डाल को एड़ करने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट क अब हम इसमें अब में मेडियम साइस का लू लिये ते जिसे मैंने इस तरीके से मोटा मुटा कट किया है आलू और दाल को दोनों को शाथ में हम भूनेंगे कम से कम 3-4 मिनट के लिए इस तरीके साब को बीच वीच में चलाते वे से बूनना है वरना यह नीचे पकड़ ले तो नमक भी आपको एट करना है कवर करके लो फ्लेम पर छोड़ते हैं जब तक कि आलू और दाल 80-90% गल नहीं जाते हैं क्योंकि अगर आप इसे इस पॉइंट पर नहीं गलाएंगे ना तो यह बात में चावल के साथ जब पकेंगे तो बस कच्छे रह जाएंगे क्योंकि चावल को पकने में कम टाइम लगता है आलू और दाल को ज्यादा लगता है तो इसे स्टेज पर पानी आट करके आपको गल मैंने लिए हैंशे को माइन ये मेरन ली अया नो उरिये मोटा मोटा कट किया है और 3-4 हरेमिछ लेरे मजिदे हैंशे को मैंने 20 से ऩे श्लिट कर लिया है और इस तो कटड़ने से घालते चावल को मिक्स कर लें और इसमें पानी आट करना है आपको तो डीर कप चावल के लिए हम तीन कप पानी लेंगे मतलब जितना भी आपने चावल लिया था ना उससे डबल आपको पानी लेना है तो डीर कप चावल के लिए यहां पर मैंने तीन कप पानी आट कर दिया है इसम अगर कम लगे नमक आप इसी स्टेच पे डाल सकते हैं और आधा चोटा चमच मैलने अट किया है गरम मसाला पाउडर बस इसे हलके आतों से मिक्स करेंगे हम और इसे प्रसे पाने चेकर सकते हैं अब इसे कवर करके आधा कवर करके हम हाई फ्लेम पर पकाएंगे जब तक इसमें बॉयल नहीं आ जाता यह दिखिए इसमें उबाल आ गया है तो अब हम धक्कन हटा देंगे धकन अठाकर आपको हाई फ्लेम पर इसे पकाना है जब तक कि पानी उपर से ड्राइए नहीं हो जाता तो आप इसे हा बिना कवर की आपको पकाना है इसे हाई फ्लेम पर तो यह दिक्या हाई फ्लेम पर मैंने से पकाया है अब देख सकते हैं उपर से पानी जो वो ड्राइव हो गया बस नीचे-नीचे पानी बचा है बड़े-बड़े से आपको बुलबुले देख रहे होंगे तो इस बिल्कुल अलग अलग है बस चलिए अब हम इसे सर्फ कर लेते हैं इसका मज़ा गरम गरम में आता है आप इसे चटनी रायता सलात के साथ या फिर अचार के साथ भी सर्फ कर सकते हैं यह बहुत ही ज्यादा मज़ता है तो आप इस एक बार जरू ट्राइब कर दो अगर आपक एक्ट्रा सीपी के साथ चिल देन बाबाई च्छेक के एर